हेलो फ्रेंड्स, मैं कल्पना आप सभी का स्वागत करती हूँ Sanya Gardening चैनल में। आज मैं आप लोगों को ऐसे plants के नाम बताने वाली हूँ जिन plants को अगर आप सेमी शेड या शेडी एरिया में रखते हैं तो भी वो बहुत ही अच्छे से ग्रो करते हैं, या फिर सनलाइट में कम से कम चार से पाँच घंटे की अगर उन plants को धूप भी मिलती है तो भी वो बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करते हैं। इसका मतलब ऐसे प्लांट जिनको आप सेमी शेड या सनलाइट कहीं भी रखिए वो बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेंगे और उनकी ग्रोथ बहुत ही अच्छी होती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कौन-कौन से ऐसे plants जिन्हें हम सेमी शेड और सनलाइट दोनों में रख सकते हैं। तो स्टार्ट करने से पहले अगर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा, जिससे कि मैं जो भी न्यू वीडियोस डालूँ उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास है, और साथ में ही बेल आइकन को भी प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कि कौन-कौन से वो plants हैं। तो फ्रेंड्स, फर्स्ट नंबर पे है रियो प्लांट। रियो प्लांट जो है इसको अगर आप शेडी एरिया में मतलब सेमी शेड में भी रखते हैं तो भी ये बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करता है और इसकी जो लीव्स है वो सिर्फ ग्रीन रहती हैं। लेकिन अगर आपने इसको सनलाइट में कम से कम चार से पाँच घंटे की धूप भी अगर आपके प्लांट को मिल रही है तो भी ये बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करता है और इसमें जो इसकी लीव्स के जो कलर होते हैं वो थोड़े से चेंज होने स्टार्ट हो जाते हैं इस तरह से। तो फर्स्ट नंबर पे है रियो। रियो भी आपका सेमी शेड और सनलाइट दोनों में ही सर्वाइव करने वाला प्लांट है। फ्रेंड, नेक्स्ट नंबर पे है कैलेसिया रिपेंस। कैलेसिया रिपेंस भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और ये भी सनलाइट और सेमी शेड दोनों में ही बहुत अच्छे से सर्वाइव करता है। ये देखिए, ये मैंने अभी सेमी शेड में रखा हुआ है, इस वजह से ये देखिए इसकी जो लीव्स है वो कितनी अच्छी है। लेकिन अगर आपने इसको फुल सनलाइट में रख दिया तो भी ये प्लांट अच्छे से सर्वाइव करता है और इस प्लांट की जो लीव्स है वो डार्क पर्पल कलर की हो जाती हैं। बस इसकी जो लीव्स का कलर होता है वो चेंज हो जाता है, लेकिन आपका जो प्लांट है वो अच्छे से सर्वाइव करता है। तो ये कैलेसिया रिपेंस भी सनलाइट और सेमी शेड दोनों में ही ग्रो करने वाला प्लांट है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है ये पत्थर चट्टा। ये पत्थर चट्टा का जो प्लांट होता है ये भी आप शेडी एरिया में भी इसको ग्रो कर सकते हैं और इसको सनलाइट में भी लगा सकते हैं। तो ये देखिए, ये मैंने अभी सेमी शेड में रखा है तो इसमें कितनी अच्छी ग्रीन लीव्स हैं और जब आप इसको सनलाइट में रख देंगे तो भी ये प्लांट बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है और इसमें बहुत सारे बेबी plants भी बहुत ही जल्दी ग्रो होते हैं। तो ये भी सनलाइट और सेमी शेड रख, दोनों में ही रखने वाला प्लांट है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है ruby leaf plant. Ruby leaf plant भी सेमी शेड और फुल सनलाइट में रखने वाला प्लांट है। आप इसको कहीं भी रख देंगे तो ये हर जगह बहुत ही अच्छे से ग्रो करता है। इस टाइम मैंने इसको सेमी शेड में रखा है तो ये देखिए इसकी जो लीव्स है वो कितनी खूबसूरत लग रही हैं और अगर आप इसको सनलाइट में रख देंगे तो भी ये जो प्लांट है वो ख़राब नहीं होता है और ये बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। इसको बहुत से लोग अपने गार्डन में हेज के रूप में भी यूज़ करते हैं, तो वहाँ पर अगर पाँच छः घंटे की धूप भी आती है तो भी आपका जो प्लांट है वो ख़राब नहीं होगा और बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेगा।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट है सिंगोनियम। सिंगोनियम भी बहुत ही अच्छा, बहुत ही हेल्दी ग्रोइंग प्लांट है। आप इसको भी Sami Shade और सनलाइट दोनों में ही ग्रो कर सकते हैं। Sami Shade में इसकी जो ग्रोथ होती है वो थोड़ी सी फास्ट होती है, लेकिन सनलाइट में इसकी ग्रोथ थोड़ी सी स्लो होगी, लेकिन जो इसकी लीव्स होती हैं वो ख़राब नहीं होती हैं। ये प्लांट आपका सर्वाइव करता रहता है। अगर इसको पाँच से छः घंटे की धूप मिलती है तो ये आपका प्लांट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा और बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करेगा। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है एकेलीफा या कॉपर लीफ प्लांट। ये भी बहुत ही खूबसूरत प्लांट है और ये भी Sami Shade और फुल सनलाइट दोनों में ही ग्रो होने वाला प्लांट है और इसकी जो लीव्स हैं वो फुल सनलाइट में ही बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगती हैं। अगर आप इसको Sami Shade में रख देंगे या शेडी एरिया में रख देंगे तो इसकी लीव्स पे कलर नहीं आता है, लेकिन ये प्लांट है ये आपका अच्छे से सर्वाइव करता है। लेकिन अगर आपने इसको फुल सनलाइट में रख दिया तो इसकी जो लीव्स होती हैं वो थोड़ी सी इस तरह से, ये देखिए, इस तरह से खूबसूरत हो जाती हैं। तो ये भी Sami Shade और फुल सनलाइट दोनों में ही ग्रो होने वाला प्लांट है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है Devils backbone. Devils backbone भी बहुत ही खूबसूरत लीफ वाला प्लांट है और ये भी Sami Shade और फुल सनलाइट दोनों में ही बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करता है। अगर आपने इसको Sami Shade या शेडी एरिया में रख दिया तो इसकी लीव्स का जो कलर है वो पूरा ग्रीन रहेगा, उसमें कलर नहीं आएगा, लेकिन आपका प्लांट जो है वो अच्छे से सर्वाइव करेगा। लेकिन अगर आपने इसको फुल सनलाइट में रख दिया तो इसकी जो लीव्स हैं वो कुछ इस तरह से रेड होना स्टार्ट हो जाती हैं। तो ये भी प्लांट जो है ये फुल सनलाइट एरिया दोनों में ही सर्वाइव होने वाला प्लांट है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है wandering jew. Wandering jew भी फुल सनलाइट और Sami Shade दोनों में ही रखने वाला प्लांट है। अगर आप इसको फुल सनलाइट में रखते हैं तो जो इसकी लीव्स होती हैं वो रेड कलर की हो जाती हैं और अगर आप इसको Sami Shade या शेडी एरिया में रखेंगे तो इसकी जो लीव्स हैं वो इस तरह से कुछ ग्रीन कलर की होंगी और इसमें बहुत ही खूबसूरत कलर आता है। ये देखिए, ये जो लीव्स हैं लीव्स हैं वो हमेशा शेडी एरिया में रह रही हैं, इस वजह से इसकी जो लीव्स है वो देखिए उनका कलर डिफरेंट है। और ये जो इधर का जो पोर्शन है ये इसमें हमेशा फुल सनलाइट पड़ती रहती है, इस वजह से इधर की जो लीव्स हैं इनका कलर कुछ डिफरेंट है। तो बस कलर का डिफरेंट हो जाता है, बट ये जो प्लांट है आपका ये फुल सनलाइट और शेडी एरिया दोनों में ही बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करता है। फ्रेंड्स, नेक्स्ट है रबर प्लांट। रबर प्लांट भी जो आपका होता है ये भी सनलाइट और Sami Shade दोनों में ही बहुत ही अच्छे से ग्रो होता है। अगर आपने इसको इंडोर भी रख दिया तो भी ये बहुत ही अच्छे से सर्वाइव करता है और इसकी लीव्स का कलर जो है वो बहुत ही खूबसूरत आता है। लेकिन अगर आपने इसको फुल सनलाइट में भी रखा हुआ है तो भी इसका जो प्लांट है वो ख़राब नहीं होता है, ये अच्छे से सर्वाइव करता है। क्योंकि मैंने कई जगहों पर गार्डन में भी देखा है कि रबर प्लांट फुल सनलाइट में लगा रहता है और वो बहुत ही हेल्दी ग्रोथ करता है। तो आप फुल सनलाइट में रख देंगे तो भी अच्छा हेल्दी ग्रोथ करेगा और अगर आपने इसको Sami Shade या शेडी एरिया में इंडोर भी रख दिया तो भी ये बहुत ही अच्छे से ग्रो करेगा। तो फ्रेंड्स, ये कुछ plants थे जिनको आप इंडोर और आउटडोर दोनों ही तरह से ग्रो कर सकते हैं। तो मेरा आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। Thank you.